एक लम्हे में जिंदगी एक हुई।
अपने दिन और रात एक हुए।
चलते चलते हम कदम हो गए।
हर जुस्तजू में बराबर के शरीक बने।
हर ख्वाब की बस एक ताबीर।
तुम्हारी सोच में मेरी हाँ,
और मेरी सोच में
तुम्हारा जहां। नया नाज़िमाबाद अपार्टमेंट्स।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ते का दिन, तेईस तारीख, इक्कीसवां रोज़ा, और अब रोज़ा खुलने में कुछ देर रह गई है। टाइम छः बज के चालीस मिनट, और मैं आपके लिए एक छोटी सी वीडियो लेके आ रहा हूँ। कई दफ़ा ये चीज़ होती है कि देखें, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे इस वक्त 500 के करीब करीब एक्टिव कंपनीज हैं, कोई जिसमें 400 हैं। हर कंपनी का हाल अहवाल रखना बहुत मुश्किल होता है और कई दफ़ा कई चीज़ें हमसे भी उमट हो जाती हैं और हमारी रिसर्च वर्क हमारी टीम करती तो है, मगर बात यह है कि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं ना, माशाल्लाह वो इतने पढ़े लिखे हैं, इतने पढ़े लिखे हैं कि वो मुझे एजुकेट करते हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स मुझे गाइड करते हैं। मेरे सब्सक्राइबर जो है ना, ये मेरे लिए क्या कहते हैं, एक तरह का ऑटो करेक्ट मैकेनिज़्म देते हैं मुझे कि कोई मैं गलती करूं तो मुझे ठीक करते हैं। तो थैंक यू माय सब्सक्राइबर कि आप मेरी रहनुमाई कर रहे हैं। और आज की जो ये वीडियो है ना, ये हमने एक ख़ास वजूहात की वजह से डाल रहे हैं, और वो है मेरे एक प्यारे से दोस्त अदनान वारसी साहब। इन्होंने कुछ चीज़ पॉइंट आउट की है जो कि मैंने ओमिट की है। Adnan Warsi, thank you very much. So today's this video is dedicated to Mister Adnan Warsi. Please don't go anywhere, see you after the break.
Pakistan में पहली बार माइनाज बैंक्स के साथ 20 साल की अदायगी की सहूलत भी।
ये साथ है ही ऐसा
कि अब जो भी करना है
मिल के करना है,
खुशियों के आसमानों में
साथ उड़ना है।
क्योंकि हम चाहते हैं कि आप बनाएं अपनी प्रॉपर्टी उस लाइफस्टाइल के साथ जिस पे होगा आपको फख्र। कराची शहर के बीचों बीच अपने तर्ज का वाहिद गेटेड मास्टर प्लान प्रोजेक्ट, नया नाज़िमाबाद।
Welcome back from the break. आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और आज मैं फिर Pak Reinsurance के बारे में बोल रहा हूँ। और इसकी जो फ्राइडे की परफॉर्मेंस है 25 पैसे माइनस है, इलेवन रुपीज़ सेवेंटी फाइव है, हाई इसका ट्वेल्व फोर्टी वन है, लो इसका इलेवन फिफ्टी फाइव है और वॉल्यूम इसका forty one lakh thirty four thousand था। जो आज मैं बोलना चाह रहा हूँ वो आप सुनिए बड़ी गौर से कि इसकी जो है रिपोर्ट क्वालिफाइड है। रिपोर्ट क्यों क्वालिफाइड है? देखिए, वो कई दफ़ा होता है कि हम मिस कर जाते हैं, मैंने भी मिस किया। एक इन्होंने नोट डाला है कि उसके उस नोट में काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं और बेसिस ऑफ क्वालिफाइड ओपिनियन जो है वो ये है, मैं पढ़ता हूँ, as fully disclosed in note 15 to the final statement, amount rupees two billion five seventy-three million point eighty-nine million twenty twenty इतना ही इतना is received from Sindh Revenue Board, which was recovered by Sindh Revenue Board against the sales tax liability on reinsurance services. The company has recorded its amount as an asset. However, the company could not substantiate any control over the underlying asset and the flow of economic benefits is improbable due to ongoing court case. Had the company not recorded the asset, total assets, accumulated profit, shareholder and solvency would have been reduced by the same amount accordingly. एक तो ये है कि ये जो अमाउंट कह रहे हैं ना two billion five hundred seventy three million, ये चीज़ जो है उन्होंने एसेट को रिकग्नाइज किया हुआ है, जो कि auditors ने पैरा ऑफ एम्फेसिस दे दिया। Now what is a para of emphasis? Para of emphasis ये होता है कि ऑडिटर जो होता है वो डाल देता है कि गोइंग कंसर्न तो है, मगर उसने एक प्रोबेबिलिटी शो की है कि ये चीज़ कंपनी की फर्दर फंक्शनिंग को अफेक्ट कर सकती है। तो दोबारा जो है ना receivable from Sindh Revenue Board इनके two billion five seventy three million eight hundred eighty eight thousand seven twenty seven, ये अमाउंट वो रिकग्नाइज करें एसेट के लिए, वेरएज ये जो आपके auditors हैं इसको कह रहे हैं कि एसेट नहीं है, और अगर आपका एसेट है तो ये आप इस किस बेसिस पे इसको एसेट डिक्लेयर कर रहे हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि अगर आप ये एसेट नहीं है तो आपको जो प्रॉफिट है वो इतने परसेंट या इतने टू बिलियन के नीचे नीचे आपका प्रॉफिट आ गया।
तो ये एक और चीज़ जो कह रहे हैं कि the aggregate amount जो भी है by orders pass by Sindh Revenue Board in person of appellate order dated February 10 to in appeal number and order dated in appeal number के अभी तक अपील में है। तो कंपनी ने ये नहीं लिखा कि the outcome will be decided in favour of the company. Company सिर्फ कह रहा है कि ये रिसीवेबल शो कर रही है सिंध रेवेन्यू बोर्ड का। अब हम जाते हैं ऑर्डर्स की दोबारा क्वालिफिकेशन के। तो वो कह रहा है in best of our opinion and information according explanation given to us except for possible effects of the matter disclosed basis of qualified opinion section of report the statement financial position statement of profit loss, ये इतना लंबा है मैं नहीं पढ़ता, आप खुद पढ़ लें। तो वो ये क्वालिफाइड ओपिनियन दे रहा है और इसकी वजह से इसका जो गोइंग कंसर्न है ना, और ये फिर जो है अपने ना एनुअल रिपोर्ट में note 16, 17, 18, 21, 24, 30, 34, 36, 37, 38, 52, certain account balance class of transaction have been recorded against treaty proportional business. We were not provided the details and supporting of the premium claims of the ceding insurance company except statutory quarterly returns and the bordereaux. The company does not have any system and controls to verify such premium claims. Consequently, we are unable to verify and determine whether any adjustments to these amounts were necessary. Now, इसका अब मैं आम आदमी की ज़बान में ट्रांसलेशन कर रहा हूँ कि auditors ने बहुत अच्छा काम किया है। I don't know कि कौन से auditors हैं, अभी हम निकालते हैं। इनके auditors को एक तरह से अपलोड करते हैं। इनके auditors हैं M S Grant Thornton, Anjum Rahman, first floor and third floor, Modern Motors House, Beaumont Road, Karachi, जिन्होंने ये पैरा ऑफ एम्फेसिस के साथ साथ क्वालिफाइड रिपोर्ट दी है। देखिए, पैरा ऑफ एम्फेसिस एक अलग चीज़ है और क्वालिफाइड रिपोर्ट अलग चीज़ है। पैरा ऑफ एम्फेसिस ये होता है कि जो शेयर होल्डर्स है उनकी जो क्या कहते हैं निगाह मबजूल करानी होती है किसी ख़ास चीज़ की तरफ, वो para of emphasis going concern के ऊपर इफेक्ट नहीं कर सक करता। मगर अगर क्वालिफाइड रिपोर्ट है तो इसका मतलब है कि ये चीज़ आगे जाके कंपनी की कारकर्दगी में इफेक्ट कर सकती है। तो मैं फिर एक दफ़ा इनको आपकी क्वालिफाइड रिपोर्ट पे ले जाता हूँ और उसमें ये कहते हैं कि आइंदा जो इतना जो इम्पैक्ट है ना, ये शेयर होल्डर्स इक्विटी पे आएगा और सॉल्वेंसी ऑफ the company पे भी आएगा।
बहरहाल मैंने ये अपने दोस्त के कहने पे ये कर तो दिया है जी, अदनान वारसी आपके कहने पे कर दिया है, thank you very much for pointing out. और अब मेरा फाइनेंशियल फाइनेंशियल एनालिसिस ले लीजिए। देखिए, इन्होंने 200 परसेंट बोनस तो दे दिया है, शेयर डाइल्यूट हो जाएगा और ये दो बिलियन की फक्की पड़ेगी किसी वक्त किसी न किसी। इस वास्ते जब मैंने बाई कॉल दी थी तो अब मैं अपनी बाई कॉल जो है वो रिड्यूस करके सिंगल बाई कॉल दे रहा हूँ कि please proceed with this share at your own risk. मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, please proceed with this share at your own risk. मगर हो सकता है कि अगर ये सिंध रेवेन्यू बोर्ड से अगर ना केस जीत जाए तो ये फिर everything will be patched up. मगर जब तक ये चीज़ें सब जुडिस हैं, कोर्ट पे हैं, इन पे मैं राय नहीं दे सकता। मैं एक दफ़ा फिर दोहरा रहा हूँ, इस कंपनी के साथ डील करते हुए मोहतात रहिएगा, डिस्पाइट के two hundred percent bonus share है। बहरहाल शेयर को इतना ऊंचा नहीं है, दस रुपये ग्यारह रुपये पे शेयर आप देखिएगा कुछ दिनों में ये गिर के दस, साढ़े दस या नौ रुपये पे आ जाएगा। अपने आप को बचाइए, मोहतात रहिए शेयर से और तरीके से आगे मूव करें। आपको हमारी ये वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट्स आ रहा में बताइएगा। हमारी कोशिश होती है कि बिल्कुल अनबायस्ड और बग़ैर किसी क्या कहते हैं लाइक और डिसलाइक के रिपोर्ट दें। तो मेरी रिपोर्ट मैंने दे दी आपको और अपने सब्सक्राइबर को भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाअल्लाह एक और वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए, हमें दुआओं में याद रखिए, आसपास के लोगों को दुआओं में याद रखिएगा, पाकिस्तान के लिए दुआओं में याद रखिएगा। वस्सलातु वस्सलाम ख़ातमुन नबीयीन।
जिसकी सबसे प्राइम लोकेशन पर आ रहे हैं नया नाज़िमाबाद अपार्टमेंट्स, जामा मस्जिद, क्रिकेट स्टेडियम, जिम खाना और बैनुल अक़वामी मयार के रिटेल प्रोजेक्ट के अंदर ही सिर्फ चंद कदम की मसाफत पर। इस कीमत में ऐसा लाइफस्टाइल और ऐसे रिटर्न्स कहीं और मुमकिन नहीं।
तो जिंदगी का ये फैसला भरोसे के साथ कीजिए।
जो बनेगा आप दोनों के फख्र का निशान। नया नाज़िमाबाद अपार्टमेंट्स, बुकिंग के लिए अभी कॉल करें triple one five double one six double one.